जो गरीब लोग और जो अमीर लोगों में जो बहुत बड़ा जो गैप है उसको मिटाने के लिए, इसको कम करने के लिए मेहनत कौन करेगा फिर? स्पिरिचुअल पर्सपेक्टिव क्या होना चाहिए यहाँ पे? Reservation और जातिवाद ये कोई नया टॉपिक नहीं है, कई सालों से, कई डिकेड से देख रहे हैं, इस पर चर्चा हो रही है, इस पर डिबेट हो रहा है, पर हल कुछ नहीं निकल रहा है। जब संविधान बनाने वाले लोग जब संविधान बनाए और संविधान बनाते वक्त ये reservation जो डाला गया है, जो, जो बैकवर्ड सेक्शन ऑफ पॉपुलेशन है उसको reservation दिया जाए, चाहे वो जॉब्स में हो, चाहे वो एजुकेशनल सेक्टर में क्यों ना हो, सर्विस सेक्टर में क्यों ना हो, और स्कूल कॉलेजेस हो या फिर जॉब्स हो, व्हाटएवर, जहाँ पे reservation लाया गया है, खास करके आप इस देश में देखेंगे इतने साल हो गए पर वो reservation कुछ नहीं निकल रहा है। और इसका जो पर्पज़ है, इसका जो मूड है, इसके पीछे reservation लाया क्यों गया था? इक्वालिटी लाने के लिए। पॉपुलेशन में जो, जो गैप है, जो गरीब लोग और जो अमीर लोगों में जो बहुत बड़ा जो गैप है उसको मिटाने के लिए, इसको कम करने के लिए ये reservation, ये कॉन्सेप्ट लाया गया कि सबको समान अधिकार मिला जाए कम से कम। तो ये पर्पज़ होता है। तो ऑब्वियस इट्स इम्प्रैक्टिकल कि आप सभी लोगों को एक, एक ही स्टैंडर्ड में लेके आए, ये तो पॉसिबल है नहीं। ऐसे में अगर मान लीजिए सबको एक ही स्टैंडर्ड में लाना है तो सभी लोग फिर मेहनत कौन करेगा फिर? In order to get the fruit you have to put hard work. But the point is that each and every person should get a, a right to, to have education, to, to, to prove himself, to, to promote his skills. ये इसका मेन पर्पस है, to show compassion on the backward section of the society. इसके लिए reservation का कॉन्सेप्ट लाया गया था। और जैसे भगवत गीता में भी है, सर्वभूत समत्वेन निर्वैर प्रसंगतः, कि सभी जीवों को समान देखना ये साधु का लक्षण है। ऑब्वियसली भगवान कृष्ण चाहते हैं कि सभी लोग सुखी हो जाए, सर्वभवन्तु सुखिनः, ये हमारी संस्कृति है। पर कैसे सुखी हो सकता है, कैसे सभी लोग समान, सभी लोग समान तो है ही एक्चुअली देखा जाएगा तो। ममय वंशो जीवलोके जीवभूत सनातन, सभी भगवान के अंश है, तो उस स्तर पे जगह देखा जाएगा तो समान है, पर शारीरिक दृष्टि से देखा जाएँगे, शारीरिक स्तर पे अलग-अलग है, अलग-अलग योनियाँ हैं, मनुष्य अलग दिखते हैं, पशु अलग दिखते हैं, पक्षियाँ अलग दिखते हैं, मनुष्यों में अलग-अलग प्रकार हैं। शास्त्र तो कहता है 4 लाख प्रकार के, हाँ, मनुष्य है, चतुर्लक्षानि मानवः। तो ये जो डिफरेंसेस है, कुछ डिफरेंसेस हम कभी बदलाव नहीं ला सकते, कुछ नेचुरल डिफरेंसेस होते हैं। तो उसी प्रकार यहाँ पर reservation का जो मूड था, जो पर्पस था, एक कंपैशन था कि जो बैकवर्ड सेक्शन है उसको ऊपर कैसे लाया जाए, उन पर जो अत्याचार हो रहा है, क्योंकि भगवान ने जब यहाँ पे जो जातिवाद का जो जाति का जो कॉन्सेप्ट है, खास करके ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, हमारी संस्कृति में ये जातिवाद था, वो इसे कहते हैं वर्ण आश्रम धर्म। तो वर्ण जो तो है ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, भगवान कहते हैं ये मैंने बनाया है। अब भगवद गीता में ये श्लोक पाया जाता है कि वर्णाश्रम विभागशः चतुर चतुर्वर्ण मया सृष्टम। कृष्ण कहते हैं चार जो वर्ण है ये मैंने सृष्टि किया है, इसका, इसकी सृष्टि की है, मैंने बनाया इसको। गुण कर्म विभागज, पर इसका विभाजन जो है गुण और कर्मों के अनुसार है। उसका कैरेक्टर कैसा है, वो कैसा व्यवहार करता है और वो किस प्रकार का कर्म करता है, तो इसके लिए विभाजन किया था। जैसे फॉर एग्जाम्पल ब्राह्मण का जो गुण क्या होना चाहिए, सम दम तपस शौचन, तपस्या करने वाला, शास्त्र अध्ययन करना, यज्ञ करने वाला, या फिर अपनी इंद्रियों पर संयम रखने वाला, भोग करने वाला नहीं, या पैसों को इकट्ठा करने वाला ब्राह्मण कभी नहीं कहा जाता है। तो आजकल हम तथाकथित संस्कार में देखते हैं, अगर अपने आप को ब्राह्मण कहते हैं पर वो कहीं जाके नौकरी करते हैं, तो ब्राह्मण को अधिकार नहीं है नौकरी करने का। तो ऐसे सब नियम आप देखें शास्त्र के अनुसार बहुत कड़क नियम है, बहुत कड़े नियम है। अभी इसका अनुकरण हम आज नहीं कर सकते। अगर हम चाहकर भी हम बोलेंगे कि वर्णाश्रम जैसे कि तैसे अभी लागू करें, ये संभव नहीं है, क्योंकि there is no unity in the thoughts and the opinion of people even in one country itself. तो उस समय पे भारतवर्ष पूरा एक हुआ करता था और एक राजा चक्रवर्ती सम्राट हुआ करता था, जिस प्रकार युधिष्ठिर महाराज चक्रवर्ती सम्राट थे और उसके बाद परीक्षित महाराज चक्रवर्ती सम्राट थे जो पांडवों के पौत्र, तो पूरे भारतवर्ष को एक चक्रवर्ती सम्राट था, तो एक रूल लग जाता था। पर आज हम देखते हैं हमारे भारत में ही अलग-अलग ओपिनियन, अलग-अलग स्टेट्स होते हैं, उसे अलग-अलग स्टेट्स गवर्नमेंट्स होते हैं, तो इसमें डिफरेंस ऑफ ओपिनियन बहुत होता है। इसकी वजह से कई लोगों का मत है कि reservation रहना चाहिए, कई लोगों का मत है reservation नहीं रहना चाहिए। तो आज हम इस कॉन्सेप्ट पे नहीं आते या इस निर्णय पे नहीं आएंगे ऑब्वियसली, बिकॉज मैं कोई बोलने वाला या अधिकारी नहीं हूँ कि reservation होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, ये तो गवर्नमेंट लेवल पर डिसीजन लिया जाता है। But just want to give a spiritual perspective here right now कि हमको हमारा स्पिरिचुअल पर्सपेक्टिव क्या होना चाहिए यहाँ पे, क्योंकि ये प्रॉब्लम क्यों नहीं सॉल्व हो रहा है इसको हम समझने का प्रयास करेंगे। पहले तो ये भागवत क्या कहता है, भागवत कलौ शूद्र संभव कहता है। जितने भी लोग इस संसार में कलयुग में, इस खास करके इस समय पे जो लोग आते हैं, इसे भागवत कहता है वो सभी लोग शूद्र श्रेणी के। शूद्र श्रेणी का मतलब क्या है? शूद्र मतलब he is not at all concerned about spiritual life. तो almost all the people in this world, they are definitely not concerned about spiritual life, they are only concerned about economical needs. कैसे खाना है, कैसे सोना है, कैसे काम करना है, कैसे सैलरी कमानी है, करियर, करियर बनाना है, कैसे सेक्सुअल लाइफ, अ, जीना है, तो इस पर ही सबका कंसर्न हो गया। आहार निद्रा भय मैथुनम च। तो ऐसे जो जीवन जीने वाले लोग हैं, जिनको आध्यात्मिक संस्कृति, जिनको धर्म संग्रह, संग्रह करने की कुछ पड़ी नहीं है, ऐसे लोगों को शूद्र यानी सिर्फ खाना पीना सोना और इसके लिए काम करना, बस।
तो इनको शूद्र कहते हैं। तो इस, इस स्तर के लोगों को कहा कि सभी सेम कैटेगरी आजकल लोग हैं। तो ये विभाजन क्या है, एक तरह से देखा जाए कि सभी लोग इक्वली है, सभी लोगों की जो, जो बुद्धि है वो इतनी निचले लेवल पर गिर चुकी है कि उनको financial needs and economical needs के ऊपर ज़्यादा कुछ सूझता नहीं है, और ज़्यादा से ज़्यादा सूझा तो इमोशनल नीड्स, उसके ऊपर कुछ सूझेगा नहीं। तो ये reservation का जो कॉन्सेप्ट है, ये मूड ये था कि लोगों को एक स्तर पे लेके एक, सभी को एक समान अधिकार देना। आज वो न होते हुए आज पूरा मूड चेंज हो चुका है। पॉलिटिसाइजिंग, लोग इस पर राजनीति करते हैं और एक राजनीति का एक मुद्दा बन चुका है, और वोट बैंक को कैसे आकर्षित करें इसके लिए reservation को इस्तेमाल किया जा रहा है। आजकल किसी का मूड ये नहीं कि कैसे लोगों को अधिकार दिया जाए, कैसे लोगों को प्रामाणिक शिक्षा दिया जाए, कैसे उनका कैरेक्टर डेवलप किया जाए। बस आज भी वही रट लगा के बैठे हैं कि हम पानी देंगे, हम बिजली देंगे, हम, हम टेक्नोलॉजी लाएंगे, बस यहाँ तक ही। तो लोगों का स्पिरिचुअल नीड, नीड्स को उनके, उनको कैसे पीसफुल बनाए, इसके लिए कोई वर्क नहीं कर रहा है। तो reservation आप कितना भी लाइए, the point is that आप इतने साल देख रहे हैं, reservation जब लाया गया था तो कुछ साल के लिए सीमित किया गया था, could be maybe forty years, fifty years, whatever, वो कुछ साल उसका निर्धारित समय तय किया गया था, पर उसको न मानते हुए इसमें फिर आगे के, क्योंकि जो reservation का पर्पज़ और सॉल्व में भी नहीं हुआ, इसलिए उसको और बढ़ाया गया, बढ़ाते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं। आज भी पॉलिटिशियंस यही कह रहे हैं, कई लोग ये मानते हैं कि नहीं reservation के बिना चलेगा नहीं कुछ। तो ये ऐसा क्यों है? Whatever material solutions you find, it is not going to work. World Health Organization W H O जब ये बनाया गया था, किस लिए बनाया गया था कि सभी जीवों की यानी सभी मनुष्यों की जो हेल्थ है उसको कैसे हम इम्प्रूव किया जाए, कैसे लोगों को मेडिकल फैसिलिटीज़ ज़्यादा से ज़्यादा प्रोवाइड किया जाए, इस, इस, इस पर्पज़ से डब्ल्यू एच ओ बनाया गया था। पर उनका हाल ही के रिपोर्ट में उन्होंने ये कहा था कि इतने साल डब्ल्यू एच ओ ने काम किया है, इतने सारे स्कीम्स बनाए, इतने सारे उन्होंने मेडिकल फैसिलिटीज़ दिए कई कंट्रीज़ को, पर प्रॉब्लम्स घटे नहीं, प्रॉब्लम्स बढ़ते जा रहे हैं, केसेस घटे नहीं, केसेस बढ़ते जा रहे हैं, सुसाइड्स घट रहे नहीं हैं, सुसाइड्स बढ़ते जा रहे हैं। So your technological development, your medical development is not going to, just this development is not going to solve your problems. तो हमारे शारीरिक आवश्यकताओं के साथ हमारे जो मेडिकल फैसिलिटीज़ है या फिर, अ, फाइनेंशियल फैसिलिटीज़ है, इसके अलावा भी कुछ हमें चाहिए, तो वो है emotional needs and spiritual needs. तो इसलिए टोक्यो जैसे सिटी में is highest suicidal rates. इतना एडवांसमेंट होने के बावजूद वहाँ पे तो reservation की तो आवश्यकता है नहीं, पर फिर भी सुसाइड, लोग खुश नहीं हैं। तो हमको ये देखना है, हमको सिर्फ अंधे होते हुए ये अंधश्रद्धा नहीं रखनी है कि बस reservation आ जाएगा तो सब कुछ ठीक हो जाएगा, ये संभव नहीं है। तो सिर्फ reservation लाने से या सिर्फ reservation जारी रखने से सभी को आप समान अधिकार नहीं दे पाएंगे। हमको दैव का साथ भी चाहिए साथ साथ में, हमारा प्रयास और दैव का साथ। जिस प्रकार एक किसान होता है, जब वो खेती करता है और खेती जब करता है अपनी पूरी लगन लगाता है, पूरी मेहनत लगाता है, पर सिर्फ अपने मेहनत पर फसल नहीं उगती है, हाँ, उस पर वर्षा ऋतु पर निर्भर होना पड़ता है। हाँ, जब तक बारिश नहीं होगी, जब तक जल नहीं मिलेगा, तब तक फसल नहीं अच्छी उग सकती। भले वो कितना मेहनत क्यों ना करे, कितना अच्छा बीज क्यों ना बोए, या फिर कितनी अच्छी औषधि क्यों ना लाए, कितना अच्छा खत क्यों ना लाए, फिर भी वो फसल नहीं उगेगी जब तक दैव का साथ नहीं होगा वर्षा ऋतु के माध्यम से। उसी प्रकार विपरीत स्थिति में भी देखें, सिर्फ वर्षा ऋतु के निर्भर नहीं रह सकते। वर्षा ऋतु होगी, वर्षा हो जाएगी, पर अगर मेहनत नहीं करेंगे तो फल नहीं मिलेगा, फसल नहीं उग सकती, किसान को मिल नहीं सकता कुछ। तो दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत ज़रूरी है। Our hard work, our policies, our efforts, तो गवर्नमेंट पॉलिसीज लाइक आवर एफर्ट्स, हम चाह रहे हैं कुछ सुधार लाने के लिए देश में, पर साथ साथ में हमको दैव के ऊपर भी निर्भर होना पड़ेगा। We have to please Lord with our activities, हम ये भूल रहे हैं। तो मैं सनातन धर्म के अनुयायियों को फिर से ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, ये फिर से जागरूकता, अ, को फिर से प्रचार करने का ये मेरा ये छोटा सा प्रयास रहेगा, और आप भी इसको समझिए और आप भी इसका प्रचार कीजिए कि just only government policy is not going to help us. We should also be grateful towards Lord, we should be able to please Lord by our actions. हमारे कर्म से भगवान को कैसे प्रसन्न किया जाए और फिर भगवान की कृपा से और हमारे प्रयास से, इस कॉम्बिनेशन से हम सभी को समान अधिकार दे पाएंगे और सभी को योग्यता दिलाने का प्रयास कर सकते हैं, सभी को सुखी बनाने का प्रयास कर सकते हैं। तो इसके लिए सिर्फ हमारा प्रयास नहीं बल्कि भगवान का योगदान भी उसके साथ चाहिए। धन्यवाद। Thank you so much. HARE KRISHNA.